पुरुषों के वर्चस्व वाले इस समाज में महिलाओं को हमेशा कमजोर की संज्ञा दी गई है। हमारे समाज ने यूं तो महिलाओं के लिए कई डेफिनेशन दिए हैं, लेकिन किचन में घुसकर खाना पकाओ वाली बात सबसे प्रासंगिक है। ऐसे में dalit महिलाओं का जिक्र करने पर उनके लिए राह तो कठिन है। dalit रिक्शा चालक के पीछे बैठने पर हमें गुरेज नहीं होता, लेकिन घरेलू कामगार महिला यदि dalit है फिर तो भौं पहले ही तन जाती है। हमने दलितों के लिए जहन में एक ऐसी तस्वीर बना ली है जैसे मानो dalit होना अपराध है। हाल ही में यूथ की आवाज में छपे एक लेख के अनुसार dalit महिलाओं के उत्थान के लिए यूं तो कई सामाजिक संगठनों द्वारा कोशिश जारी है, लेकिन बिहार के पटना की प्रतिमा पासवान ने समाज के लिए dalit होने के मायने ही बदल दिए हैं। प्रतिमा पटना और आसपास के इलाकों में समाज सेवा का काम कर रही है। उनकी संस्था गौरव ग्रामीण महिला विकास मंच सामाजिक समावेश को लेकर अल्पसंख्यक लड़कियों के साथ शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार जैसे मसलों पर काम करती है। प्रतिमा के लिए dalit महिलाओं की बेहतरी के लिए काम करना आसान नहीं था। इसकी शुरुआत तब होती है जब साल 2006 में अपने एक जानने वाले के घर जाने पर उन्हें जातिगत भेदभाव का सामना करना पड़ता है। एक जानकार के घर चाय पीने के बाद जब प्रतिमा गिलास रखती है तब वही गिलास तीन साल का अबोध बच्चा उठाकर ले जाता है। फिर उस बच्चे को घर की एक बुजुर्ग महिला जोर की डांट लगाते हुए कहती है, सब बर्बाद हो गया। यह कोई पहली घटना नहीं है जब प्रतिमा को जातिगत भेदभाव का सामना करना पड़ा हो। एक अन्य घटना का जिक्र करते हुए प्रतिमा बताते हैं कि साल 2008 की बात है जब मैं पटना में ही एक संस्था के साथ काम कर रही थी। उस दौरान एक प्रोजेक्ट की सफलता के बाद सेलिब्रेशन मनाया जा रहा था, जहां मैं भी आमंत्रित थी। वह आगे कहती है कि कार्यक्रम के दौरान खाने की चीजें दी गई और जब मेरा खाना समाप्त हुआ तब उनके घर के एक सदस्य ने कहा कि देखो प्रतिमा, तुम तो जानती हो कि तुम्हारी जाति के बारे में सभी को पता है और आज काम वाली महिला भी नहीं आई है, प्लीज तुम अपनी प्लेट धो दो। मुझे उनकी बातें अच्छी नहीं लगी और अगले ही दिन मैंने काम पर आना बंद कर दिया। यूथ की आवाज में छपे एक लेख के अनुसार प्रतिमा बताती है कि हिंदुस्तान में कास्ट सिस्टम सदियों से चली आ रही है, जहां इंसान हमेशा दूसरों को खुद से नीचा और गिरा हुआ समझता है। ऐसी बात नहीं है कि जातिवाद सिर्फ ब्राह्मणों में ही है, बल्कि मौजूदा वक्त में शेड्यूल कास्ट के लोग आपस में ही जातिवाद को बढ़ावा देने लगे हैं। जैसे चमार जाति का व्यक्ति मुसहर से जातिवाद कर रहा होता है तो मुसहर किसी और समुदाय से भेदभाव करता है। यह मुझे बहुत पीड़ादायक लगता है। ब्राह्मणों ने शायद रीति फैलाई होगी, लेकिन उससे ज्यादा जातिवाद का दंश आज dalit समुदाय में है। प्रतिमा फुटबॉल के जरिए bahujan समाज की लड़कियों को आत्मनिर्भर बनाती है। सामाजिक कार्यों के प्रति प्रतिमा का जुनून औरों से अलहदा है। बिल्कुल ही नायाब तरीके से दलित लड़कियों को आत्मविश्वास से लबरेज कर रही हैं। बातचीत के दौरान प्रतिमा बताती है कि लड़कियों के साथ हमारी पहचान फुटबॉल को लेकर हुई। वह आगे कहती है कि लड़कियों की दिलचस्पी हम पहले फुटबॉल के प्रति जगाते हैं, फिर उन्हें हम इस खेल के जरिए जेंडर और सेक्सुअलिटी जैसी बहुत सारी चीजें सिखाते हैं। हम उन्हें फुटबॉल इसलिए खेलने को कहते हैं ताकि वह ग्रुप वर्क सीखते हुए लंबे वक्त तक सस्टेनेबल रहे। उल्लेखनीय है कि प्रतिमा के पिता स्वर्गीय चंदेश्वर पासवान जिला स्तर के फुटबॉल रह चुके हैं। प्रतिमा को भी फुटबॉल के प्रति जुनून अपने पिता से ही मिला है। प्रतिमा को सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में पहचान तब मिली जब प्रतिमा की पहल से जब एक दलित महिला को न्याय मिला। प्रतिमा कहती है कि साल 2016 की घटना है जब एक दलित महिला खेत में काम करने के लिए गई थी। इसी बीच गांव का एक रसूखदार व्यक्ति उस महिला की जाति पर तंज कसते हुए कहता है कि हैगे चमेनिया कहाँ जाए छीगे। प्रतिमा के अनुसार उन्होंने बताया कि उस व्यक्ति की बातों को नजरअंदाज करते हुए वह महिला खेतों में काम पर चली गई, लेकिन जब वह वापस आ रही थी तब उसके माथे पर भारी बोझ था, जिसका फायदा उठाते हुए उस व्यक्ति ने पीछे से आकर महिला को पकड़ लिया और छेड़खानी शुरू कर दी। वह महिला किसी तरह बोझा गिराकर रोती हुई घर चली गई। उस घटना के बाद रात काफी हो गई थी, इसलिए दलित महिला के परिवार वालों ने पुलिस में शिकायत दर्ज नहीं की। हालांकि इस बीच किसी ने उस रसूखदार व्यक्ति तक यह खबर पहुंचा दी थी कि तुम्हारे खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज की गई है। उस व्यक्ति ने दलित महिला के घर को बाहर से लॉक करते हुए आग लगा दिया। दलित महिला, पति, दो बच्चे और बूढ़ी मां आग की लपटों के बीच घर के अंदर ही थी। किसी तरह पड़ोस के लोगों ने ताला तोड़कर उन्हें बाहर निकाला। इस बात की जानकारी जब प्रतिमा को मिली तब उन्होंने पुलिस स्टेशन जाकर उस व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई। पुलिस वाले एट्रोसिटी एक्ट नहीं लगा रहे थे, लेकिन प्रतिमा के लगातार दबाव बनाने पर पुलिस को एट्रोसिटी एक्ट लगानी पड़ी। बाद में जब रसूखदार व्यक्ति को पकड़ कर लाया गया तब उसने अपना गुनाह कबूल किया। प्रतिमा की कोशिशों के जरिए उस दलित महिला के साथ छेड़छाड़ करने और उसके घर को जलाने वाले व्यक्ति को तीन साल की सजा सुनाई गई और साथ ही साथ महिला को मुआवजा भी दिया गया। प्रतिमा बहुजन समाज के लिए अभी तक साहसिक लड़ाई लड़ रही हैं। यूथ की आवाज में छपे एक लेख के अनुसार ही प्रतिमा ने मोहब्बत के दुश्मनों के खिलाफ भी लड़ाई लड़ी। मामला दरभंगा के पास का है, जहां एक दलित पासी लड़के ने प्रेम प्रसंग में ओबीसी की लड़की से शादी कर ली। दोनों ने शादी तो अपनी मर्जी से की, लेकिन लड़की के पिता के लिए इज्जत का सवाल था कि दलित लड़के से भला उनकी बेटी की शादी कैसे हो सकती थी। लड़की के पिता ने गुंडों के बल पर लड़के के परिवार वालों की पिटाई करवा दी। गुंडों ने लड़के के परिवार वालों को काफी पीटा। लड़की वालों ने पुलिस में शिकायत दर्ज करते हुए लड़के को जेल भी भेज दिया था। प्रतिमा बताती है कि मामले की जानकारी मुझे मिलने के बाद मैंने एसपी से मुलाकात की और उन्होंने मेरे कहने पर लड़की वालों पर एट्रोसिटी एक्ट लगाई, क्योंकि लड़की के पिता की राजनीतिक पहुंच बहुत ही अच्छी थी, जिस वजह से राष्ट्रीय महिला आयोग से कुछ लोग प्रतिमा के पास पैरवी लेकर आ गए, जिसके बाद प्रतिमा ने उन्हें साफ मना कर दिया। प्रतिमा कहती है कि मैंने लड़के को जेल से छुड़वाया और उन बदमाशों को भी जेल भिजवाया। अभी लड़का और लड़की अलग जरूर रह रहे हैं, लेकिन दोनों परिवारों के बीच हिंसात्मक घटनाएं नहीं हो रही है। बिहार के पटना की रहने वाली प्रतिमा की कहानी इस देश में दलितों के साथ हो रहे अत्याचार के बीच मिसाल पेश करती है। dalit mahila के तौर पर जातिगत दंश झेलने के बाद भी प्रतिमा ने न सिर्फ अपनी किस्मत की रेखाओं को बदलते हुए नायाब रुख अख्तियार किया, बल्कि संस्था की संचालक के तौर पर भी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभा रही है।
नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।